हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपके सामने कोई भी कुकिंग वीडियो नहीं ला रही हूँ आज कुछ खटके मैं वीडियो बना रही हूँ तो चलिए पहले तो आप मेरे गार्डेन को देख लीजे और आज हमारे घर में हो रहा है पेस कंट्रोल तो बस मैं उसी में बिजी हूँ को टो चलिए बाहर की पोशिशन में है ना एक हो रहा है यह इस तरह से इनसेक्टिसाइट्स डालते हैं तो इंसेक्स खतेम हो जाता है क्योंकि कीडे मगोरे भी भी बहुत है आते हैं कीडे पतिंगे भी जिनकी वजह से चिपकिलिया भी घर बना लेती है तो आज मैंने है कि घर की जो हालत है तो कबड वगएरा खाली कर दिया है समान हमारे इधर उधर बिखरे पड़े हैं हर जगा इस तरह से इस कार्टिंग में देखिए यहां पर कुछ अप्रिकेशन हो रहा है यह पेस कंट्रोल कर रहे हैं तो पहले तो यह कोनों में खोल करते हैं यह बोरिं यह कि अधर कर देखिए पहले इस हिस्से में पेस कंट्रोल करा ना तो काफी इपक्टिव रहता हैं घर में कफी कई सालों तक बहुत आराम से रहाता है कीडे मकोड़े कुए को कॉक्रुच वगेर का बिलकूल ही सत्यानास हो जाता है को खेर थोड़ी मेंच तो होगी है समा सारे बिखरे पड़े हैं ये देखे हमारा किचन है अभी रूम से ये किचन में आ गए है तो आप हमारा ट्राइपॉड भी देख रहे हैं क्यूंकि मैं इस घर में भी अपने शूटिंग का समान रखती हूं कबर्स खाली हो गया है कुछ समान बाहर है कुछ अंदर है अब सब की क्लीनिंग करना फिर से और सब भी समान को सेट करना है कि बहुत लिंदी जॉब है तो हमारा किचन भी बहुत पिखरा हुआ पड़ा हुआ नजर आ रहा है अब इतार शेल्फ की तरफ भी इनोंने केमिकल डाल दिया और फ्रेंट्स हमने लंच तो पहले ही बना लिया था तो आज हमने फिश करी और उबले हुए चावल बना जो कि मैं पेस कंट्रूल होने से पहले ही मैं ने बना के तैयार कर दिया था तो आज को वीडियो बस एहीं तर तो मिलते हैं फिर कुछ नया और अच्छा और मज़ेदार ले करके कुछ कुकिंग करेंगे हम साथ में मिलके थैंक्स वाचिंग अला अफेज